भारत जोड़ो यात्रा का सबसे बड़ा खुलासा RSS है राहुल गांधी का गुरु। आखिरी दौर में पहुँच चुकी राहुल की यात्रा में सामने आ गई ये बड़ी सच्चाई। क्या अखिलेश यादव का सही है भाजपा और कांग्रेस एक ही पार्टी होने का बयान? जानिए पूरी सच्चाई, क्या है RSS और राहुल गांधी के बीच का संबंध? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के पूर्व उपाध्यक्ष और अध्यक्ष राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा आखिरी दौर में पहुँच गई है। अब यात्रा में सिर्फ़ साढ़े सात सौ किलोमीटर का सफ़र बाकी रह गया है। तीन जनवरी को यात्रा उत्तर प्रदेश में एंट्री करने वाली है। इससे कड़ाके की ठंड में भी सूबे की सियासत का पारा काफ़ी गर्म हो गया है। कांग्रेस, राहुल गांधी और भारत जोड़ो यात्रा की चर्चाएँ शुरू हो गई हैं। प्रदेश के विपक्षी पार्टियों के नेता अखिलेश यादव, जयंत चौधरी और मायावती ने भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने से इनकार कर दिया है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने मीडिया को दिए गए बयान में यहाँ तक कह दिया कि भाजपा और कांग्रेस दोनों एक ही पार्टी है। ऐसे में उनका यात्रा में शामिल होने का कोई अर्थ नहीं है। उत्तर प्रदेश की सभी विपक्षी पार्टियों को कन्नी काट लेने के बाद यात्रा के आखिरी दौर में एक बड़ी सच्चाई सामने आई। सच्चाई यह है कि राहुल गांधी के गुरु RSS और भाजपा हैं। क्या इन्हीं के बताए रास्ते पर चलकर राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली? हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि इस पूरे मामले की सच्चाई क्या है। यह हमारी खुद की बनाई हुई कोई नई कहानी नहीं है, बल्कि इसके पुख्ता सबूत हमारे पास है। किस तरह RSS और भाजपा राहुल गांधी के गुरु है, इस पर चर्चा करने से पहले भारत जोड़ो यात्रा के बारे में कुछ जान लेते हैं। भारत जोड़ो यात्रा 7 सितंबर को तमिलनाडु राज्य से शुरू हुई थी और कश्मीर तक जाएगी। इस दौरान कांग्रेस नेता राहुल गांधी 3750 किलोमीटर पैदल यात्रा तय करेंगे। अब यात्रा 10 राज्य तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली से होकर गुजर चुकी है। इस दौरान कांग्रेस नेता ने डेढ़ सौ दिनों में 3000 किलोमीटर की यात्रा पूरी कर ली। अब ये यात्रा 3 जनवरी को उत्तर प्रदेश में एंट्री करेगी। यहाँ से यात्रा हरियाणा के पानीपत के रास्ते होते हुए पंजाब और कश्मीर तक जाएगी। अब तक हुई यात्रा में राहुल गांधी ने आठ बार प्रेस से बातचीत की है। शनिवार को राहुल गांधी ने नौवीं बार प्रेस से बातचीत करते हुए अपने और RSS के बीच के संबंधों को उजागर किया। राहुल ने कहा, मैं RSS और भाजपा के लोगों को धन्यवाद देता हूँ। वो जितना मुझ पर हमला करते हैं, मैं उतना बेहतर होता जा रहा हूँ। भाजपा और RSS के लोग मेरे गुरु हैं, वो मुझे ट्रेनिंग दे रहे हैं। राहुल गांधी ने कड़ाके की ठंड में एक टी शर्ट पहनने वाली बात का खुलासा करते हुए कहा कि उनको इस वजह से सर्दी नहीं लगती क्योंकि वो ठंड से डरते नहीं। जो लोग स्वेटर या जैकेट पहन रहे हैं वो ठंड से डरते हैं, इसलिए उनको सर्दी लगती है। लेकिन मेरे केस में ऐसा नहीं है। मेरी यात्रा ही डर के खिलाफ है, मुझे डर नहीं लगता। उन्होंने ये भी कहा कि जब मुझे आगे ठंड लगेगी तो मैं स्वेटर पहन लूँगा। राहुल गांधी ने अखिलेश यादव के बयान पर भी जवाब दिया। राहुल गांधी ने कहा कि BJP और कांग्रेस एक जैसे नहीं हो सकते। ऐसा होता तो मोदी कांग्रेस मुक्त भारत की बात नहीं करते। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव को भी अपनी बात कहने का अधिकार है। समाजवादी पार्टी के पास राष्ट्रीय विचारधारा नहीं है, विचारधारा केवल कांग्रेस दे सकती है। राहुल गांधी ने अपनी सुरक्षा को लेकर कहा है कि भाजपा चाहती है कि मैं बुलेट प्रूफ गाड़ी के साथ साथ भारत जोड़ो यात्रा करूँ, लेकिन मुझे यह मंजूर नहीं है। बार बार मेरे खिलाफ अफवाह फैलाई जा रही है कि मैं सुरक्षा के प्रोटोकॉल तोड़ता हूँ। इसके साथ ही राहुल गांधी ने आगामी मध्य प्रदेश के चुनाव में कांग्रेस को जीतने की भविष्यवाणी की है। राहुल गांधी के इस बयान को आप किस तरह से देखते हैं? आपको क्या लगता है, राहुल गांधी ने BJP पर तंज किया है या इसकी हकीकत कुछ और है? आप हमें अपनी राय दे सकते हैं।